हेलो दोस्तों, वेलकम टू cafeIAS। और आज के डिस्कशन में हमारा आज का टॉपिक है Bangladeshi crisis. जो Bangladesh में अभी crisis हो रहा है उसके बारे में हम आज समझेंगे। तो सबसे पहले कंटेक्स्ट समझते हैं, current situation समझते हैं क्या है और वो क्यों हुआ है उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे, इम्प्लीकेशंस क्या हैं India के लिए और आगे way forward क्या हो सकता है। सो ये सारी चीज़ें हम डिटेल में करने वाले हैं और prelims और Mains दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होगा ये, ठीक है। तो हम आप आगे डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, ठीक है। Prelims का, Mains का, ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है किन किन चीज़ों के लिए ये इंपॉर्टेंट है। Please take a note of this, ठीक है। सो अभी शुरू करते हैं current situation से, करंट कॉन्टेक्स्ट से। Bangladesh अभी एक सिग्निफिकेंट crisis से गुजर रहा है जिसमें स्टूडेंट प्रोटेस्ट से शुरू हुआ था, जिसमें 300 से 400 लोगों की मौत हुई थी और ये सारे प्रोटेस्ट थे गवर्नमेंट के जॉब कोटा के अगेंस्ट में, ठीक है। इसके साथ क्या हुआ कि Bangladesh में जो पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस थी, पॉलिटिकल डिसऑर्डर हुआ और इसकी वजह से मिलिट्री के प्रेशर में पीएम शेख हसीना को रेजिग्नेशन देना पड़ा। पीएम शेख हसीना 15 साल से Bangladesh में पावर में थी। अब इन सब situation ने मिलके Bangladesh में एक पॉलिटिकल crisis को ट्रिगर किया, जिसमें क्या, जिसकी वजह से क्या हुआ कि शेख हसीना को रिजाइन करना पड़ा, जैसे हमने पहले बात की थी। उसके बाद मिलिट्री ने टेक ओवर किया, violence and unrest, Hindu minority को स्पेशली थोड़ा सा और नुकसान पहुंचाया गया, पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय किया गया और इन सब situation ने माइनॉरिटी से रिलेटेड, उनकी सेफ्टी से रिलेटेड कंसर्न्स को आ, बढ़ा दिया है और India ने अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी को टाइटन कर दिया है, ठीक है। Current situation में यही है। अब शेख हसीना रेजिग्नेशन के बाद शी फ्लू टू India और कुछ रिपोर्ट्स में ये, मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी बताया गया कि वो कुछ टाइम के लिए हिंडन एयरबेस जो गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है वहाँ भी रुकी थी। तो और अभी की कंडीशन ये है कि एक नई इंटरिम गवर्नमेंट Bangladesh में एस्टेब्लिश हुआ है, मोहम्मद यूनुस ने चार्ज संभाला है और उनका प्रॉमिस है कि जो कंट्री की situation है उसको स्टेबलाइज करने के लिए जब तक नए इलेक्शन नहीं होते तब तक ये गवर्नमेंट काम करेगी। देखिए, इस crisis ने India Bangladesh के जो ट्रेड रिलेशंस थे, स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है या फिर स्टेबिलिटी से रिलेटेड, रीजनल स्टेबिलिटी से रिलेटेड इश्यूज हैं, ठीक है, उनको एक तरह से एडवर्सली इम्पैक्ट किया है। और इस केस में India का जो रिस्पॉन्स है वो ये होना चाहिए कि वो मॉनिटरिंग बढ़ाए और डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं Bangladesh में उन पर थोड़ा सा ध्यान दे, जिससे वहाँ पे पीस और डेमोक्रेटिक गवर्नेंस गवर्नेंस एस्टेब्लिश हो सके, ठीक है। तो India का रिस्पॉन्स रहा क्या है एक्चुअल में, ये तो होना चाहिए। और करंटली जो crisis है उसने इन सारी चीज़ों को एडवर्सली इफेक्ट किया, तो India का रिस्पॉन्स रहा क्या है current situation में वो देख लेते हैं। देखिए, India मेनली अभी तक एक्चुअल में क्या कर रहा है वो ऑफिशियली बहुत ज़्यादा पता नहीं है, बट ओवरऑल अगर हम देखें तो India is still assessing the situation, ठीक है। जो रैपिडली चेंजिंग डायनामिक्स हैं Bangladesh के उस पर बहुत क्लोज वॉच रखे हुए है India. और प्राइमरी कंसर्न देखिए India की क्या है कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, नई पॉलिटिकल लीडरशिप है अभी यहाँ Bangladesh में, उसका India की तरफ क्या स्टैंड रहता है, किस तरह की उसकी इंक्लिनेशन रहती है, वो डिपेंड करता है India का situation India के लिए उसका क्या रिस्पॉन्स है उस पर डिपेंड करेगा India का आगे क्या रिस्पॉन्स रहेगा, ठीक है। दूसरा, India की जो प्रायोरिटी है वो क्या है कि उसको बायलैटरल रिलेशन को इंश्योर करना है कि वो एडवर्सली अफेक्ट ना हो, ठीक है। दूसरा क्या है, देखिए India का जो रिस्पॉन्स है अगर देखा जाए तो वो थोड़ा सा डिलेड रिस्पॉन्स है, वो उन्होंने बहुत ही स्विफ्ट रिस्पॉन्स नहीं दिया है। उसका एक रीज़न ये हो सकता है कि जो पार्लियामेंट सेशन है वो India में चल रहा था, उसमें बहुत सारे बिल्स पेश किए गए, अपने खुद के मसले हैं, पर्सनल इश्यूज हैं कंट्री से रिलेटेड, तो अभी India का फोकस है तो उन पर है, तो इसलिए स्विफ्ट रिस्पॉन्स इस situation में नहीं दे पाया है, ठीक है। दूसरा, India ने क्या किया है कि बॉर्डर की मॉनिटरिंग को बहुत तेज कर दिया है, उस पर फोकस कर दिया है। So India has heightened the border security security and monitoring of the situation. उसमें क्या है कि जो पोटेंशियल स्पिल ओवर है violence का, देखिए कोई भी एक रीजन में violence हो रहा है तो उससे बिल्कुल फर्क पड़ता है आसपास के रीजन्स को। तो India के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं specially along with West Bengal, जैसे पांच स्टेट हैं जो Bangladesh की बॉर्डर टच करते हैं, तो ये चांसेस हैं कि जो violence है उसके स्पिल ओवर इफेक्ट्स भी आए इन स्टेट्स में, तो इस पर बहुत क्लोजली वॉच रखे हुए, नज़र बनाए हुए हैं। इलीगल क्रॉसिंग का भी दूसरा एक issue है, इलीगल क्रॉसिंग हो सकती है। तो India ने इन वजहों से सिक्योरिटी uh, measures में क्या किया है कि बॉर्डर सिक्योरिटी को टाइटन कर दिया है, ठीक है। अभी देखिए Bangladesh का प्रॉपर जो पूरा crisis था क्या, ठीक है, इसको बहुत ही डिटेल्ड में और बहुत ही होलिस्टिकली समझ लेते हैं, जिससे आपको एक आइडिया, आपने बिट्स एंड पीसेस में चंक्स में पढ़ा होगा, आ, किसी को कहीं कम आइडिया है, कुछ थोड़ा कंफ्यूजन है, वो आपका इससे क्लियर हो जाएगा। देखिए 1971 में Bangladesh जब आज़ाद हुआ था, लिबरेट हुआ था, तो उसमें बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। तो Bangladesh के लिबरेशन वार में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जिन उन फ्रीडम फाइटर्स को कहा गया मुक्ति योद्धा, तो उन्होंने स्ट्रगल किया था इंडिपेंडेंस के लिए अपनी, उन्होंने बहुत सारे अपने लोगों को भी खोया, उनका लॉस भी हुआ, इकोनॉमिक लॉस भी हुआ। तो उनकी स्ट्रगल को ऑनर करने के लिए, उनके लॉस को थोड़ा सा कंपनसेट करने के लिए Bangladesh गवर्नमेंट ने 1971 में क्या किया, उन्होंने कहा कि there would be a quota system, जहां पे कुछ percent of the total government jobs would be reserved for the freedom fighters, ठीक है। तो ये रखे गए। अब देखिए क्या हुआ, ऐसे ये लागू हो गया 1972 में I guess. तो जो Bangladesh का जो लिबरेशन वॉर के बाद एस्टेब्लिशमेंट हुआ, उसके साथ ही कोटा सिस्टम एग्जिस्टेंस में आ गया। तीन से चार साल निकल के 1975 में शेख मुजीबुर रहमान, जो फादर ऑफ नेशन माने जाते हैं Bangladesh के, अवामी लीग पार्टी के थ्रू जिनका Bangladesh लिबरेशन वॉर में की कंट्रीब्यूशन था, उनका असैसिनेशन हो जाता है 1975 में, ठीक है। असैसिनेशन के बाद क्या होता है, कोटा जो सिस्टम था उस पर यह डिमांड आने लगती है कि सिर्फ मुक्ति योद्धा यानी फ्रीडम फाइटर्स को ही क्यों, बाकी और भी सारी कम्युनिटी क्लासेस हैं जो कि अनप्रिविलेज्ड हैं, उनको भी कोटा सिस्टम मिलना चाहिए।
तो बाकी और सेक्शंस ऑफ सोसाइटी को भी ये कोटा सिस्टम एक्सटेंड हो जाता है 1975 में। वो सेक्शंस कौन-कौन से थे? वीमेन के लिए हो जाता है, एथनिक माइनॉरिटीज के लिए हो जाता है और ट्राइब्स के लिए भी ये कोटा सिस्टम एक्सटेंड हो गया। उस टाइम पे ये दावा किया गया कि फ्रीडम फाइटर्स का जो कोटा था पूरा कोटे को डाइल्यूट कर दिया गया, क्योंकि उसमें से कुछ पोर्शन वीमेन को, एथनिक माइनॉरिटीज को और ट्राइब्स को दे दिया गया। तो ये चल रहा था सारा। और फाइनली क्या हुआ, अब देखो फाइनली कोटा सिस्टम का क्या फाइनल कंट्रीब्यूशन या उसके बाद हम कहते हैं सेगमेंटेशन किस तरह था। तो टोटल 100% में से 56% जो सीट्स थी वो रिजर्व थी, यानी 56% अलग अलग ग्रुप्स के लिए उनमें कोटा था। अब कोटा क्या था कि 30% जो कोटा है out of 56%, 30% would be reserve for the freedom fighter and their descendants, यानी कि उनके चिल्ड्रन, उनके ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए रिजर्व रहेंगे टोटल 30%। 10% वीमेन के लिए, 10% for people from under developed district के लिए, ठीक है, टोटल हो गया 50। 5% रहेगा इंडिजीनियस कम्युनिटी के लिए और 1% रहेगा पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज के लिए। तो ओवरऑल 56% कोटा हो गया ये। लेकिन बाद में ये क्रिटिसाइज होने लगा। क्रिटिसाइज होने की उसके पीछे कई रीजंस थे। पहला रीजन था कि ये कंसर्न रेज किए गए कि जो फ्रीडम फाइटर्स के लिए, मुक्ति योद्धास के लिए कोटा है वो अंडर यूटिलाइज है, मुक्ति योद्धास को नहीं मिल पा रहा, वो किसी और को ही मिल रहा है, यानी कि मिस यूज ऑफ कोटा के कंसर्न रेज किए गए, पहला रीजन। दूसरा था कि लार्ज यूथ पॉपुलेशन अनएम्प्लॉयड थी। देखिए Bangladesh की उस टाइम पे पॉपुलेशन अराउंड 770 मिलियन है, ठीक है, 170 मिलियन में से 32 million young people they are out of work या they are out of education in Bangladesh. तो ये डिसकंटेंट था कि अनएम्प्लॉयड हैं हम, फिर भी कोटा सिस्टम हमको जॉब नहीं मिल पा रही। तीसरा जो ये कोटा सिस्टम था वो सिविल सर्विसेज की पोजीशंस में भी था, तो ये अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए एक तरह से इसने बैरियर का काम किया कि वो सिविल सर्विसेज ज्वाइन नहीं कर पा रहे, तो एस्पिरेशन को कुचलने का एक तरह से काम उन्हें लगा एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड यूथ्स को। अब चौथे रीजन की बात करते हैं। अब चौथे रीजन में ये है कि जो कोटा था उसमें ये एलिगेशंस लगे, कंट्रोवर्सी हुई और ऐसे इंस्टेंसेस भी आए कि जो आवामी लीग पार्टी है, शेख हसीना की पार्टी है, उसके जो सपोर्टर्स थे उनको मोस्टली जो कोटा गया, कोटा की जॉब्स गई उनके पास गई। तो इसको लेके भी डिसकंटेंट था, गुस्सा था, एंगर था लोगों में। इसके साथ साथ फाइनल ये था कि जो कोटा जो फ्रीडम फाइटर्स के लिए था, अब उनको तो मिल चुका है ना, बहुत टाइम हो चुका है उस बात को, तो अब उनके बच्चों को, उनके ग्रैंड चिल्ड्रन को इस कोटा को क्यों दिया जाना चाहिए, ठीक है। इन चीज़ों पर प्रोटेस्ट हो रहे थे, लगातार होते रहे थे स्टूडेंट प्रोटेस्ट। तो अपोजिशन पार्टीज, पॉलिटिकल प्रेशर बहुत था, स्टूडेंट मोबिलाइजेशंस भी हो रहे थे इस इशू पे।
तो 2018 में 2018 में क्या किया कि इस इमेंस प्रेशर की वजह से शेख हसीना ने क्या किया, एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर लेके आई शेख हसीना गवर्नमेंट और उसने पूरे कोटा सिस्टम को अबॉलिश कर दिया। उनका तर्क ये था कि अगर फ्रीडम फाइटर को नहीं मिलेगा कोटा तो किसी को नहीं मिलेगा, जबकि स्टूडेंट का मानना था कि इसमें रिफॉर्म की जरूरत है, इसको वापस से रिस्ट्रक्चर किया जाना चाहिए कोटा सिस्टम को। लेकिन एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से उसने, शेख हसीना गवर्नमेंट ने पूरे कोटा सिस्टम को ही अबॉलिश कर दिया। अब अबॉलिश कर दिया यानी कि 2020 से ये ऑर्डर फोर्स में आया, उसके बाद से 2020 से कोई कोटा सिस्टम नहीं था Bangladesh में। अब देखिए जून 2024 में क्या कंडीशन रही। जून 2024 में इमीडिएट ट्रिगर्स माने जाते हैं कि Bangladesh की हाई कोर्ट ने यह डिसीजन दिया है कि जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर था शेख हसीना गवर्नमेंट का पूरे कोटा को हटाने का, वो गलत था। तो इसका मतलब था कि उसने कोटा सिस्टम को वापस से रीइंस्टेट कर दिया, रीइंस्टेट कर दिया सिविल सर्विसेज कोटा सिस्टम को स्पेसिफिकली। यानी कि देखो क्या हुआ, पहले कोटा सिस्टम था, उसके बाद उसमें अलग-अलग सेक्शंस को एक्स्ट्रा दे दिया गया, उसके बाद उस पर प्रोटेस्ट हुए तो शेख हसीना गवर्नमेंट ने इसको अबॉलिश किया, लेकिन हाई कोर्ट ने इसको वापस से वैसा कर दिया, यानी कि फिर से कोटा सिस्टम कर दिया, यानी it the high court restored the 30% job quotas for the descendants of the freedom fighters. अब इसकी वजह से फिर इस प्रोटेस्ट होने लगे कंट्री में जुलाई में, ठीक है। स्टूडेंट सिक्योरिटी ऑफिशियल्स के साथ, प्रो गवर्नमेंट एक्टिविस्ट थे उनके साथ क्लैश करने लगे। इसने ऑलरेडी जो situation टेंस्ड थी उसको एक्सेंचुएट कर दिया, एक कर्फ्यू को इम्पोज कर दिया गया, शूट एट साइट ऑर्डर्स निकाल दिए गए, इंटरनेट और मोबाइल डाटा को टर्न ऑफ कर दिया गया सबके लिए। तो इन सारी चीज़ों की वजह से situation बहुत बेकार होती गई। इसमें यह भी कहा गया कि जो पीएम शेख हसीना का एटीट्यूड था, रिस्पॉन्स था, उसने भी एक तरह से इन प्रोटेस्ट में फ्यूल की तरह काम किया, करेक्ट। अब देखिए जैसे ही कोर्ट ने वापस से कोटा सिस्टम को बहाल कर दिया, रीइंस्टेट कर दिया, तो उसके अगेंस्ट में बहुत सारी पिटिशंस भी डाली गई सुप्रीम कोर्ट में, अपील भी की गई कि ऐसा कैसे कर सकता है हाई कोर्ट, ठीक है। और इसी दौरान कुछ स्टूडेंट शेख हसीना से मिलने भी गए, कोर्ट में भी डाल दिया कुछ स्टूडेंट्स ने, और कुछ शेख हसीना से भी मिलने गए कि वापस से इसको अबॉलिश कर दिया जाए, इसमें रिफॉर्म कर दिया जाए, ठीक है। लेकिन शेख हसीना ने क्या किया, मना कर दिया कि देखिए अभी कोर्ट प्रोसीडिंग्स चल रही है, अपील हो चुकी है इस हाई कोर्ट के डिसीजन के खिलाफ, वर्डिक्ट के खिलाफ, तो अभी हम आपसे नहीं मिल सकते, let the court decide first then we can meet. तो उनका एटीट्यूड काफी र्यूड था, ठीक है। इसके साथ साथ जो जॉब कोटास की को अपोज कर रहे थे स्टूडेंट्स, उसने उनको रजाकार कहा, टेररिस्ट कहा। रजाकार देखिए वो लोगों को कहा जाता है जिन्होंने 1971 के जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था Bangladesh का, उसमें पाकिस्तानी आर्मी का साथ दिया था, तो उनको रजाकार कहा गया। तो शेख हसीना ने ऐसे स्टूडेंट्स को जो कि जॉब कोटा का विरोध कर रहे थे, ठीक है, उनको रजाकार कहा और टेररिस्ट कहा। तो ये भी उनको एक प्रॉम्प्ट किया थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को कि वो अपनी ढाका यूनिवर्सिटी के डॉर्मेटरीज को छोड़ के प्रोटेस्ट के लिए रोड पर उतर आए। और they also demanded the resignation of Sheikh Hasina.
अब ये सारी situation चल रही थी, वर्सन हो गई थी, तो फिर रेमेडियल मेजर्स स्टार्ट किए गए, यानी कि जो इंटरनेट मोबाइल टर्न ऑफ किए गए थे कनेक्शंस, उनको ऑन कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट की अपेलेट डिवीजन ने क्या किया कि हाई कोर्ट के ऑर्डर को कहा कि बिल्कुल गलत है, उसने कहा बिल्कुल ठीक है कि आ, हम कोटा सिस्टम में रिस्ट्रक्चर करें। तो उन्होंने कहा कि ओनली फाइव परसेंट जो जॉब्स हैं वो फ्रीडम फाइटर उनके डिसेंडेंट्स को दिए जाएंगे और नाइन्टी थ्री परसेंट सीट्स हैं जो गवर्नमेंट सर्विस में होंगी, that would be based on merit. ठीक है, लेकिन तब तक situation हाथ से निकल गई, it was too late. Violence और कैओस वो शुरू हो चुके थे और वो कंटिन्यू चलने लगे थे। अब शेख हसीना को कंट्री को छोड़ना पड़ा और उनके रेजिडेंट्स में घुस गए। छोड़ने के बाद प्रोटेस्टर्स और प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करना शुरू किया, उन्होंने स्ट्रीट पर सेलिब्रेट करना शुरू किया। और Bangladesh के आर्मी चीफ थे जनरल वकार वकारुज्जमान, उन्होंने एक ब्रॉडकास्ट में कहा कि शेख हसीना ने रिजाइन कर दिया गया है और मिलिट्री इंटरिम गवर्नमेंट को बनाएगी। ठीक है, और फाइनली ये हुआ कि अभी एक इंटरिम गवर्नमेंट है मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में और शेख हसीना कंट्री से निकल चुकी हैं। ये ओवरऑल ये पूरा एपिसोड है। तो रियलिटी में देखें जो एंटी कोटा प्रोटेस्ट थे उनको स्ट्रेंथ कहाँ से मिली? क्या कोटा ही इकलौता रीजन था? नहीं, ये इमीडिएट रीजन था, एक मेन रीजन कह सकते हैं, लेकिन इश्यूज बहुत बड़े हैं। Deep seated seated economic and political crisis, political crisis है, यानी कि शेख हसीना गवर्नमेंट के साथ पॉलिटिकल डिससेटिस्फैक्शन था। एक्सपर्ट्स ने बोला कि पॉलिटिकल डिसकंटेंट है उनके खिलाफ, तो इसकी वजह से जो पूरा प्रोटेस्ट है वो ग्रो होता रहा एक सरफेस के अंदर और फाइनली ये एकदम सरफेस के बाहर आया और जनता को जनता ने वायलेंस करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो ओवरऑल अगर हम देखें बांग्लादेशी crisis के जो कॉजेज हैं, पहला है पॉलिटिकल डिसकंटेंट, क्योंकि शेख हसीना गवर्नमेंट पे पॉलिटिकल वोटिंग्स वगैरह में एलिगेशंस लगते रहे हैं कि वोट रिगिंग की है उन्होंने, उन्होंने बहुत ईमानदारी से फेयर तरीके से चुनाव नहीं जीते हैं और अपनी पॉलिटिकल डिसेंट को, अपोजिशंस को हमेशा दबाने की कोशिश की है। ठीक है, करप्शन के भी चार्जेस थे, तो ये पॉलिटिकल डिसकंटेंट हो गया। दूसरा इकोनॉमिक फैक्टर जिसमें हम अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, इन्फ्लेशन की बात करते हैं, इकोनॉमिक डिस्पैरिटी की बात करते हैं, यानी कि Bangladesh की इकोनॉमी ग्रो कर रही थी, लेकिन Bangladesh की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कॉमन पीपल तक, लोअर स्ट्राटा तक पहुंच नहीं पा रही थी, तो वो एक यूथ में डिससेटिस्फैक्शन था। तीसरे अगर हम सोशल इशू की तरह तरफ देखें तो उसमें आता है कोटा सिस्टम, जैसे कि रिफॉर्म्स की बात कर रहे थे कोटा सिस्टम में। ठीक है, तो इनिशियली जो स्टूडेंट लेड था ये protest, which expanded to include various societal grievances against the ruling party. So hence it seems that the overall GDP growth was evident in Bangladesh, but this GDP growth was not translating into the economic well-being of many Bangladeshis. तो lack of opportunity हो गई, high unemployment rate हो गया, और इन्फ्लेशन जो बढ़ता इन्फ्लेशन था वो एक ongoing source of tension और ऑनगोइंग crisis में इसने सबने कंट्रीब्यूट किया। Now let's understand about the concerns for India due to this crisis. पहला कंसर्न देखिए India का इस crisis की वजह से है रिफ्यूजी इन्फ्लक्स और एक्सट्रीमिस्ट का ट्रेसपासिंग का issue. ठीक है, अब देखिए इस situation की वजह से जो रिफ्यूजी crisis है वो बहुत बढ़ सकता है और ये कंसर्न है सिक्योरिटी के लिए। इसमें क्योंकि देखिए इस crisis की वजह से जो टेररिस्ट हैं, बहुत सारे एक्सट्रीमिस्ट हैं, वो ट्रेसपास कर सकते हैं इंडियन बॉर्डर में और इससे क्या है India की स्टेबिलिटी को जियोपार्डाइज करेंगे, ये बहुत इम्पैक्ट करेंगे, एडवर्सली अफेक्ट करेंगे, specially in north east and Bengal region. So this influx of refugees would uh, may put pressure on the Indian border states, impacting their security and the resources. दूसरा देखो कंसर्न है चाइनीज इन्फ्लुएंस का Bangladesh में। देखिए Bangladesh already belt and road initiative है चाइना का, उसका एक्टिव पार्टनर है और जो बी आर आई इनिशिएटिव है उसने इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस किया है चाइना में अप्रोक्सीमेटली टेन बिलियन डॉलर का। तो यानी कि चाइना में चाइना ने बी आर आई का जो फाइनेंस है उसके अलावा भी 25 बिलियन डॉलर के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं Bangladesh में, उनको भी स्पॉन्सर किया हुआ है। यानी पाकिस्तान के बाद Bangladesh दूसरी कंट्री है जिसमें बी आर आई के थ्रू चाइना ने सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट किया हुआ है। ठीक है, इसके साथ साथ मिलिट्री प्रेजेंस भी, दोनों के मिलिट्री बॉन्डिंग, मिलिट्री कोऑपरेशन भी बढ़ रहा है। अगर देखिए कोई ऐसी गवर्नमेंट बनती है Bangladesh में जो चाइना की तरफ थोड़ी सी इंक्लाइंड है या India की तरफ न्यूट्रल है, तो इससे क्या होगा, it would potentially undermine India's regional standing and this would impede its strategic aspiration to be the regional leader in the South Asia. ठीक है, इससे क्या होगा, Bangladesh और India के रिलेशनशिप हैं वो बहुत अच्छे तो नहीं होंगे, तो it will accentuate the tensions between two countries. इसके साथ साथ देखिए डिफेंस एंड सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं। India और Bangladesh की if we talk about the border, it's more than 4000 kilometre border, to be specific 4096.7 kilometre of border. यहाँ आप फिगर में देख सकते हैं कौन कौन से स्टेट्स हैं वो टच कर रहे हैं India के बॉर्डर को। आसाम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, यहाँ देखिए मिजोरम एंड मेघालय, जो रेड में दिख रहा है that is your Bangladesh, right. इसके साथ साथ डिफेंस में की हम बात करें तो India और Bangladesh में कई सारी एक्सरसाइज भी होती हैं, जॉइंट कोलैबोरेशन है, जिसमें से एक्सरसाइज संप्रति है वो आर्मी की है, एक्सरसाइज बोंगो सागर है वो नेवी की है, और दोनों देशों की सेनाएं मिलके जॉइंट इंस्पेक्शन करती है बाउंड्री पिलर्स की और एंटी टेररिस्ट ऑपरेशंस को भी एग्जीक्यूट करती हैं, करेक्ट। तो अगर Bangladesh में कुछ ऐसी गवर्नमेंट बनती है और ये crisis है अगर कंटिन्यू रहता है तो this will pose a risk to the joint counter terrorist operations. This will again impact the national security of India and regional stability of that region, particular region, right. तो और ये situation चाइना पाकिस्तान के द्वारा यूज की जा सकती है ट्रेस पास करने के लिए या फिर एक्सट्रीमिस्ट या टेररिस्ट के मूवमेंट के लिए इंडियन बॉर्डर में पहुंचाने के लिए, ठीक है। अब ये दिस crisis तीसरी अगर हम बात करें तो इंस्टेबल नेबरहुड्स, यानी कि ये situation वर्सन करता है। फॉर एग्जाम्पल कि पाकिस्तान की बॉर्डर है वो हमेशा हॉट रहती है, वहाँ से हमेशा टेंशन बनी रहती है। अभी क्या हुआ है कुछ सालों से चाइना के साथ भी एलएसी पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे स्टैंड ऑफ की स्थिति आ चुकी है, तो चाइना के साथ भी रिलेशनशिप बहुत अच्छे नहीं है। Bangladesh में मिलिट्री गवर्नमेंट है तो वहाँ भी टर्मोइल है, इंस्टेबिलिटी कंडीशंस है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं है। श्रीलंका में भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम चल रही है, and now the Bangladesh crisis. तो ये सारी चीज़ें मिलके एक New Delhi is fearing that there will be a return to the Islamic radicalization in the eastern neighbourhood. तो ओवरऑल सारी situation अनस्टेबल सिचुएशंस हैं। तो India का जो नेबरहुड है, देखिए वो कहते हैं ना कि हम अपने दोस्त चुन सकते हैं, पड़ोसी नहीं, तो इंस्टेबल नेबरहुड है India का, ये भी एक कंसर्न है। इसके साथ साथ ड्रग स्मगलिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और फेक करेंसी से रिलेटेड भी कंसर्न्स हैं। अगर हम Bangladesh के साइड में बात करें तो वहाँ पे एक जैसे कहते हैं ना गोल्डन ट्रायंगल है, जिसमें थोड़ा सा पार्ट चाइना का और लाओस है, म्यांमार है, ठीक है, और थाईलैंड है। इनमें क्या है, opium cultivation and opium trade के जो, जो वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं ये यहाँ पे हैं, इस वाले गोल्डन ट्रायंगल में यहाँ, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि इंस्टेबल रीजन्स होंगे तो ये ड्रग ट्रैफिकिंग, ड्रग्स स्मगलिंग के इंस्टेंसेस बढ़ेंगे और लोग बेघर हो रहे हैं, लोगों के पास पॉलिटिकल crisis में दिक्कत आ रही है, तो there would be increased heightened chance for the human trafficking, specially children and women. इसके साथ साथ एनिमल और बर्ड स्पीसीज को ट्रेड किया जाता है इन बॉर्डर के साथ, तो ये सारे इंस्टेंसेस बढ़ जाएंगे। इसके साथ साथ फेक करेंसी का और गोल्ड की स्मगलिंग है वो भी रैम्पेंट इंस्टेंसेस होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वर्सन हो सकती हैं। Now let's come to the economy part, economy, investment, trade. India South Asia में Bangladesh का लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है। If you talk about the figures, जो ट्रेड है India Bangladesh में 2023-24 फाइनेंशियल ईयर में that is estimated to be around 13 billion dollars, ठीक है। India के कॉटन के लिए Bangladesh बिगेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है, यानी India का लगभग एक तिहाई टोटल कॉटन एक्सपोर्ट्स कहाँ जाता है, Bangladesh में। इसके साथ साथ Bangladesh फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की भी बात कर रहा है India के साथ, और इसके साथ साथ और भी सारे एग्रीमेंट है जैसे साफ्टा वगैरह है India के साथ है। तो इन सारी चीज़ों पे बहुत फ़र्क पड़ सकता है। अगर इंस्टेबिलिटी कंटिन्यू रही तो एक जो इकोनॉमी है, इन्वेस्टमेंट है, ट्रेड है और उनसे रिलेटेड इम्प्लीकेशंस हैं India के लिए, वो बहुत अच्छे नहीं होंगे, ठीक है। तो बिल्कुल एडवर्सली इंपैक्ट कर सकता है दोनों के बीच का bilateral trade. Now come to the connectivity and infrastructure. अब देखिए जो India जो कनेक्ट है, जैसे यहाँ पे देखो India यहाँ पे कनेक्टेड है अपनी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के साथ, वो है चिकन कॉरिडोर से, जो कि बहुत ही छोटी स्पेस है जिसको ओवरकम करने के लिए Bangladesh के through India northern state north eastern state को कनेक्ट करने के लिए बहुत सारे कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट लेके आया है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो अगरतला अखाउरा के बीच में एक लाइन है, रेल लाइन है, हल्दीबाड़ी, चिलाहाती, पित्रापोल, बेनापोल। देखिए पहला जो जो मैं बोल रहा हूँ वो India में है, दूसरा Bangladesh में। जैसे अगरतला India, अखाउरा Bangladesh, जो आपकी स्क्रीन पे भी विजिबल है। तो ये सारी लिंकेज हैं, वो रेल लिंक्स हैं India Bangladesh के बीच में। इसके साथ साथ तीन रेल हैं जो दोनों कंट्रीज के बीच में चलती हैं। जैसे मैत्री एक्सप्रेस है वो 2008 से चल रही है and that is connecting Kolkata and Dhaka. Bandhan express Kolkata और खुलना को कनेक्ट करती है, खुलना कहाँ पे? Bangladesh में। Similarly Mitali express is connecting New Jalpaiguri to Dhaka, ठीक है। और ये कब से ऑपरेशन में है वो भी ईयर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके साथ साथ खुलना मोंगला पोर्ट रेल लाइन है, वो भी एक ऑपरेशनल है जो India को डायरेक्ट एक्सेस देता है बांग्लादेशी पोर्ट्स के लिए, ठीक है। सी के मटरबारी पोर्ट की भी बात यहाँ पे चल रही है क्योंकि एक ये एक पोर्ट है that is being built by the Bangladesh. Along with that in, uh, India is also the second biggest uh, trade partner of uh, Bangladesh in Asia. तो पहला है चाइना, इसके बाद India आता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। इसके साथ साथ एक प्रोटोकॉल है inland waterways trade and transit का, जो कि 1972 से ऑपरेशनल है ट्रेड के लिए। इन सारी चीज़ों पे ओवरऑल कनेक्टिविटी पे इम्पैक्ट आ सकता है if uh, there is uh, instability in Bangladesh. So disruptions in Bangladesh could impact these vital uh, trade connection and connect, uh, infrastructure connectivity issues, right? तो इन पे सारा इम्पैक्ट पड़ सकता है। अब इसके साथ साथ माइनॉरिटी के लिए, हिंदू माइनॉरिटी के लिए भी एक कंसर्न है, क्योंकि टोटल पॉपुलेशन में Bangladesh की में सिर्फ 8% है हिंदूज, उनके खिलाफ violence हाइटन हो सकता है, वर्सन हो सकता है, इसका भी एक कंसर्न रेज किया जा रहा है, ठीक है। अब now let's talk about the water sharing. देखिए दोनों कंट्रीज के बीच में 54 कॉमन रिवर्स हैं, लेकिन ट्रीटी दोनों के बीच में से गंगा और कुशियारा पर साइन की गई है। गंगा वाटर ट्रीटी 1996 और कुशियारा रिवर ट्रीटी। और सारी मेजर्स रिवर्स हैं जैसे तीस्ता है, फैनी है, उनमें जो नेगोशिएशन है वो अभी भी चल रही हैं। उनमें वही इशू है कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर। तो ये सारे इशू इम्पैक्ट कर सकते हैं India Bangladesh के रिलेशन को। हालांकि शॉर्ट टर्म में नहीं होगा, लॉन्ग टर्म में ये इस situation अगर वर्सन होती है तो इस इन चीज़ों पे इम्पैक्ट कर सकता है। तो ये क्यों होगा, that will depend more on the attitude of the new government of the Bangladesh towards India, correct. इसके साथ साथ फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी इम्पैक्ट होंगे। क्यों होंगे, that is very obvious, क्योंकि बहुत सारे फोरम्स हैं वहाँ पे दोनों Share करते हैं, जैसे बिम्स्टेक है, जी ट्वेंटी समिट में भी इन्विटेशन दिया था Bangladesh को, ठीक है। तो ओवरऑल इन चीज़ों पे भी फर्क पड़ेगा अगर दोनों कंट्रीज की पॉलिटिकल लीडरशिप एक दूसरे के साथ फ्रेंडशिप नहीं, फ्रेंडली नहीं है तो, ठीक है।
अब इसके लिए क्या किया जा सकता है? If we talk about the way forward, उसमें देखिए अब डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट की बात की जा सकती है। डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट मतलब कि जो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है उसको मेंटेन करना और जो नई रिलेशनशिप है ढाका के साथ उसको बिल्ड करना, यानी कि लाइजनिंग, जिससे नई गवर्नमेंट एलियनेट ना हो जाए India से, ठीक है। तो अगर थोड़े से डिप्लोमेटिकली एंगेजमेंट बढ़ाई जाए तो this will help India to manage the crisis and this will also help in fostering a peaceful resolution, ठीक है। दूसरा है रीजनल स्टेबिलिटी। तो जैसे हमने बात की थी कि अनस्टेबल नेबरहुड है, तो हमको रीजनल स्टेबिलिटी पे भी ध्यान देना होगा। So both country must work towards ensuring that the political transition in Bangladesh does not lead to the more regional instability. तो इसके लिए दोनों कंट्रीज को कोलैबोरेटिव एफर्ट्स डालने पड़ेंगे जो सिक्योरिटी को एड्रेस करें, इकोनॉमिक कंसर्न्स को एड्रेस करें, कनेक्टिविटी को एड्रेस करें, ओवरऑल रिलेशनशिप को एड्रेस करें, ठीक है। दूसरी बॉर्डर सिक्योरिटी, यहाँ पे हम दो बात कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में। तो शॉर्ट टर्म में देखें तो बॉर्डर को मॉनिटर करना, उसकी बॉर्डर सिक्योरिटी को टाइटन करना, जिससे क्या है कि जो एक्सट्रीमिस्ट या टेररिस्ट के पोटेंशियल मूवमेंट है उससे रिलेटेड लूपहोल्स को फिल कर सकें, वो मूवमेंट को ना हो पाए, ठीक है, और इलीगल इमिग्रेंट्स हैं इंडियन टेरिटरीज में ना आ पाए, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म में ये कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म में क्या कर सकते हैं कि देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डाटा एनालिटिक्स की हेल्प से स्मार्ट स्मार्ट बॉर्डर सॉल्यूशंस को लेके आया जाए, उसको इंप्लीमेंट किया जाए, जिससे क्या हो कि क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट्स को स्ट्रीमलाइन किया जा सके, जिससे सिक्योरिटी और एफिशिएंसी इंश्योर की जा सके। इसके साथ साथ देखिए पब्लिक परसेप्शंस पे भी ध्यान देना होगा कि India का जो भी रिस्पॉन्स होगा वो शेप करेगा Bangladesh की पॉपुलेशन के रिस्पॉन्स को, उस बांग्लादेशी पॉपुलेशन में India की इमेज कैसी हो उसको इंश्योर करेगा। तो यहाँ पर जो India का जो रिस्पॉन्स हो उसको बैलेंस करना पड़ेगा कि किस तरह से वो रिस्पॉन्ड करता है इस crisis में, जिससे कि उसके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट भी बने रहें और एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस फॉलो कर रहा है, ये इमेज ये मैसेज भी कन्वे हो लोगों की तरफ। तो पब्लिक परसेप्शन को मैनेज करना है। दूसरा ह्यूमैनिटेरियन और डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स पर ध्यान देना पड़ेगा, जैसे हिंदू माइनॉरिटी crisis की मैंने बात की, दूसरी बात ह्यूमन ट्रैफिकिंग की भी बात की है, ड्रग स्मगलिंग की भी बात की है, तो इन चीज़ों को भी India को साथ में लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। तो ओवरऑल हमने देखा India Bangladesh के जो crisis है उन पर क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, कैसे पड़ सकता है। एक्चुअली में India Bangladesh रिलेशनशिप की प्रॉपर history क्या है और उनके बीच में कैसे रिलेशन रहे हैं, Bangladesh में क्या crisis रहे हैं, करंट एग्जैक्टली रिलेशन क्या है, इसको डिटेल में कवर करने के लिए जो कि आपके आईआर के लिए एक तरह से कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग के लिए एक video होगा India Bangladesh का, वो कल या परसों में आपको मिल जाएगा। तो तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रखिए, मिलते हैं अगले video में। Thank you for being with the cafe IAS.